दया दरवाजा तोड़।
तो फाइनली आ चुके हैं मास महाराजा अजय देवगन की Singham Again के कोने एपिसोड में वापस। अब तो आज चल रहा है बॉक्स ऑफिस में day number four and first of Monday है and first of fully working day भी है। वही देखेंगे आज के लिए हमें क्या फाइनल एडवांस कलेक्शन है वो देखने को मिल रहा है। देखो कई सारी बड़ी बड़ी पिक्चरें फर्स्ट ऑफ वीकेंड में अगर हाइप अच्छा हो तो वो अच्छा सा कलेक्शन वो निकाल देती हैं, चाहे फिल्म अच्छी हो या फिर ना हो, बट असली हमें टेस्ट देखने को मिलता है मंडे के दिन एंड मंडे ही डिसाइड करता है कि फिल्म कहाँ तक जाएगी एंड लाइफ टाइम ये कहाँ तक फिनिश है वो कर सकती है। भाई हमें मंडे के दिन एक हिंट है वो देखने को मिल ही जाता है। तो आज का दिन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एंड साथ में संडे टू मंडे एक अच्छा होल्ड भी दिखाना होगा। मैक्स टू मैक्स साठ परसेंट के आसपास ड्रॉप, उससे ज़्यादा गया तो समझ लो कि भाई हमें बड़ा ह्यूज ड्रॉप है वो देखने को मिल रहा है। तो वही देखने वाले भाई एडवांस कलेक्शन क्या है आज के लिए और कितने बिजनेस है वो कर सकती है। और उससे पहले देखेंगे संडे हमें क्या फाइनल अर्ली एस्टिमेट है वो देखने को मिल रहा है एंड टोटल ऑफ कितना कलेक्शन है वो आ सकता है। तो वीडियो आगे बढ़ाए उससे पहले आपको क्या करना है, डे वाइज एडवांस बुकिंग हो, day wise collection of reports हो, सब कुछ अपडेट्स आपको इसी तरह पर मिलता रहेगा। और जब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो क्या कर रहे हो भाई, जल्दी से करो चैनल को सब्सक्राइब इस अपडेट इस वीडियोज़ के लिए। देखो मैंने बताया था कल शाम को समथिंग अराउंड 39 करोड़ के आसपास नेट कलेक्शन है वो आ सकता है मे बी, बट नाइट की ऑक्यूपेंसी हमें ज़्यादा कुछ भाई स्ट्रॉन्गनेस नज़र है वो नहीं आई है। उत्तर प्रदेश नाइट ड्रॉप गया अच्छा खासा, इवन दिल्ली की बात करें नाइट ज़्यादा कुछ स्ट्रॉन्ग है वो नहीं गया है एंड समथिंग अराउंड 37 करोड़ के आसपास नेट कलेक्शन दिख रहा है अपने संडे के दिन। तो फ्राइडे के मुकाबले ड्रॉप, सैटरडे के मुकाबले हमें अच्छा सा ह्यूज ड्रॉप है वो देखने को मिला है। तो 37 सीआर के आसपास नेट कलेक्शन अपने day number three and final day first of weekend. अगर यही नंबर रहा, देखो सबसे पहले संडे को ये अच्छा होल्ड नहीं है, इससे थोड़ा ज़्यादा कलेक्शन आ सकता था, समथिंग अराउंड 40 करोड़ के आसपास नेट कमाई करने की कोशिश है वो करनी चाहिए थी, जो कि ये भाई सिचुएशन नहीं दिख रही है कि इतना कुछ आ सकता है। तो उम्मीद के मुताबिक थोड़ा सा भाई नंबर है वो हमें ज़्यादा ड्रॉप है वो देखने को मिला है संडे के दिन एंड यही कुछ नंबर रहा तो फर्स्ट हाफ वीकेंड जाएगा 125.20 सीआर के आसपास। Let's see, अब देखते हैं मेकर्स क्या ऑफिशियली संडे नंबर है वो देते हैं and world wide something around 186 crore के आसपास एंड फर्स्ट हाफ वीकेंड में नियरली 37 करोड़ के आसपास ओवरसीज से कलेक्शन है वो आया है। तो यह वीकेंड में ओवरसीज एक अच्छा नंबर है वो निकालने में कामयाब हुई है विद क्लैश के साथ। तो उम्मीद करते हैं कि आने वाले वर्किंग डे में एंड साथ में नॉर्थ अमेरिका, देखो अब तक की बात करें तो नॉर्थ अमेरिका 37 सीआर के आसपास जाता है पहले वीकेंड में, तो उसमें से समथिंग अराउंड कहीं ना कहीं 17-18 करोड़ के आसपास जो कंट्रीब्यूशन है वो नॉर्थ अमेरिका का है, which means के 50% के आसपास। तो यह उम्मीद करते हैं कि आने वाले जो वर्किंग डेज आ रहे हैं इसमें नॉर्थ अमेरिका अगेन एक अच्छा कंट्रीब्यूशन है वो देने वाला है ओवरसीज ओवरऑल डेटा। ठीक, ये कुछ भाई लिखा जो है फर्स्ट ऑफ वीकेंड। बाकी देखते हैं, आज उम्मीद भी करते हैं कि मेकर्स वर्ल्ड वाइड का पोस्टर है वो छापेंगे जैसे कि हमने ओपनिंग डे में देखा था। नाउ अब मूव करते हैं आज के दिन की ओर, day number 4 and first of Monday. क्या हमें एडवांस कलेक्शन है वो देखने को मिल रहा है? आज को याद होगा मैंने यस्टरडे के दिन कहा था समथिंग अराउंड 4 से लेकर 5 करोड़ के आसपास फाइनल एडवांस जाना चाहिए एटलीस्ट, फिर हमें जाके एक अच्छा होल्ड है वो देखने को मिलेगा। सिटी वाई मुंबई 732 शोज में ओवरऑल 8% ऑक्यूपेंसी एंड 36 लाख एडवांस है, 9779 plus tickets have been sold out. तो मुंबई के अंदर हमें अच्छी खासी यहाँ पे गिरावट है वो देखने को मिल रही है, ऑक्यूपेंसी वेरी डिसेंट है एज अ एडवांस की बात करें। दिल्ली एनसीआर 1000 प्लस शोज है, 7% ऑक्यूपेंसी, 22 लाख एडवांस है and something around 5852 plus tickets have been sold out. तो आज मुंबई में शोज में थोड़ी गिरावट है बट एडवांस के टाइम आज मैंने सुबह देखा था अच्छे खासे शोज मिल चुके हैं, ज़्यादा कुछ ड्रॉप है वो नहीं है। नेक्स्ट अहमदाबाद 453 शोज है, 20 लाख एडवांस है and 5364 64 plus tickets have been sold out. तो दिल्ली जैसे प्लेस को भाई सिर्फ अहमदाबाद टक्कर दे रहा है एज एडवांस की बात करें। इससे ये पता चलता है कि अहमदाबाद आज के दिन भी स्ट्रॉन्ग है, 10,000 भाई ऑक्यूपेंसी है सिर्फ एडवांस में। नेक्स्ट सूरत 340 शोज है एंड 16 लाख एडवांस है and 5647 tickets have been sold out. And तेरह तेरह से लेकर चौदह परसेंट के आसपास हमें ओवरऑल ऑक्यूपेंसी सूरत के अंदर है वो देखने को मिल रही है। एंड दिल्ली से भी कंपैरिजन टू दिल्ली अच्छी है, कंपैरिजन टू मुंबई भी अच्छी है, कंपैरिजन टू दिल्ली मैंने आपको बताई दी, इवन अहमदाबाद से भी काफ़ी बढ़िया दिख रही है। तो सूरत काफ़ी बढ़िया जाता हुआ दिखाई दे रहा है। ओवरऑल गुजरात की बात करें आज भाई एडवांस स्ट्रॉन्ग है, आज गुजरात ही भाई एक ओवरऑल नंबर एक रिस्पेक्टेबल बिजनेस करवाने की भाई कोशिश है वो करेगा। नेक्स्ट बेंगलुरु सिटी 275 शोज है एंड 17% ऑक्यूपेंसी, ठीक है, 11 लाख एडवांस है and 5440 plus tickets have been sold out. Next Jaipur की बात करें 150 शोज है एंड 12% ऑक्यूपेंसी, ठीक है, एंड 8 लाख एडवांस है and 2974 plus tickets have been sold out. And Rajkot, Rajkot भाई फ्राइडे के दिन काफ़ी स्ट्रांग रहा, all of shows almost fast filling. Next Saturday वही हाल। नेक्स्ट संडे की बात करें थोड़े मिड नाइट के शोज स्ट्रॉन्ग नहीं थे बट ओवरऑल काफ़ी बढ़िया गया। एंड आज की बात करें 75 शोज में 30% ओवरऑल ऑक्यूपेंसी जस्ट एडवांस में, which means कि आज काफ़ी स्ट्रॉन्ग जाने वाला है एंड 10 लाख के आसपास एडवांस कलेक्शन है वो देखने को मिल रहा है and 2580 plus tickets have been sold out for advance.
एंड पुणे 285 शोज है, 7% ऑक्यूपेंसी, 9 लाख एडवांस है and 2820 plus tickets have been sold out. तो पुणे अगेन थोड़ा भाई डिसेंट गए हैं। एंड नेक्स्ट भोपाल 70 शोज है एंड 31% ओवरऑल ऑक्यूपेंसी आ रही है, तो यह ठीक है यहाँ पे भी। एंड 2554 प्लस टिकट्स है वो हमें सोल्ड आउट है वो देखने को मिले हैं। ये कुछ मेन मेन सिटी बाई का नज़ारा है। ओवरऑल देखें तो गुजरात के अंदर लगभग 75 लाख एडवांस है, मामला स्ट्रॉन्ग है। एंड सेकंड पोजीशन पे महाराष्ट्र है 55 लाख। तो गुजरात आज एडवांस ज़्यादा हुआ कंपैरिजन टू महाराष्ट्र। तो महाराष्ट्र में उम्मीद के मुताबिक थोड़ा सा नंबर आएगा इस बहुत ज़्यादा हमें ड्रॉप जाता हुआ दिखाई दे रहा है। दिल्ली बता दिया समथिंग अराउंड 22 लाख, जो कि यूपी में समथिंग अराउंड 17 लाख के आसपास है। एंड नेशनल मल्टीप्लेक्स चेन्स का डेटा देखें तो पीवीआर आईनैक्स 30,195 टिकट्स हैं वो हमें सोल्ड आउट देखने को मिले हैं, जो कि सिनेपोलिस में 8,597 plus tickets have been sold out and total 38,794 tickets हैं वो हमें सोल्ड आउट देखने को मिले हैं। एंड 1.30 CR advance है ओनली फॉर मल्टीप्लेक्स। ये डाटा विदाउट ब्लॉक सीट्स है। एंड फाइनल एडवांस कलेक्शन की बात करें तो समथिंग अराउंड 2.95 CR। जी हाँ, आज पहला Monday fully working day and 2.95 CR हमें एडवांस कलेक्शन है वो देखने को मिल रहा है without block seats and 1.15 lakh tickets have been sold out and 9000 के आसपास शोज है ऑल ओवर इंडिया की बात करें comparison to Friday and Saturday and Sunday. आज हमें शोज में भाई एज एडवांस की बात करें गिरावट है वो देखने को मिल रही है, बट अभी पूरा दिन है, शोज here दिया जा सकते हैं, तो 10,000 के आसपास आप शोज पकड़ सकते हैं आज ओवरऑल दिन के हो सकते हैं। And comparison to Friday Saturday Sunday shows which means के हमें ड्रॉप देखने को मिल रहे हैं समथिंग अराउंड 3,000 के आसपास, 2 से लेके 3,000 के बीच में। जब शाम को हम डिस्कशन करेंगे तब बता देंगे फाइनल के हमें कितने शोज हैं वो ड्रॉप है वो देखने को मिले हैं। एंड ओवरऑल 7-8% ऑक्यूपेंसी है सिर्फ एडवांस पे आज की बात करें, which means कि हमें एडवांस कलेक्शन है वो बड़ा ह्यूज ड्रॉप है वो देखने को मिला है सैटरडे एंड संडे के मुकाबले। तो आज क्या कलेक्शन की हम एक्सपेक्ट है वो कर सकते हैं। देखो संडे का आ रहा है समथिंग अराउंड 37 CR के आसपास नेट कलेक्शन, तो 15 CR के आसपास आ जाए तो एक अच्छा होल्ड होगा एंड मंडे टेस्ट भी पास होगा। चलो 1 करोड़ here there भी जाता है तब भी मंडे टेस्ट पास ही होगा, कम भी आएगा। Let's see, अब देखते हैं। बट फिल्म को गाइस उम्मीद मतलब कोशिश करनी चाहिए कम से कम 15 करोड़ के आसपास नेट है वो आ जाए। अभी जस्ट 125 CR हुआ है एंड मंजिल अभी काफ़ी ज़्यादा दूर है। लाइफ टाइम एक रिस्पेक्टेबल टोटल कलेक्शन करने के लिए अभी इससे भी ज़्यादा और कलेक्शन है वो करना होगा। क्या वो आ पाएगा जिस तरह आज हमें एडवांस में ड्रॉप है वो देखने को मिला है? तो 14 टू 15 CR के आसपास भाई नेट कमाई है वो करनी ही होगी आज के दिन। मामला ज़्यादा नीचे आया 10-12 करोड़ के आसपास, 12 CR के आसपास, which means की भाई ख़त्म, बड़ा हमें ड्रॉप है वो देखने को मिला है। एंड बुक माई शो में 398 के हमें टिकट्स हैं वो सोल्ड आउट देखने को मिले हैं लास्ट 24 आवर्स के अंदर। एंड फास्ट फिलिंग की बात करें, मुंबई में केवल 22 शोज़ फास्ट फिलिंग है, दिल्ली एनसीआर में 4-5 है, हैदराबाद ऑलमोस्ट ग्रीन दिख रहा है। हाँ, मुंबई की बात करें, गेटी जो नाइट वाला शोज़ है वो भाई ऑलमोस्ट हाउसफुल हमें नज़र है वो आ रहा है। बाकी आप देखो ज़्यादा कुछ खास तो नहीं है। गेटी भी आज थोड़ा एम्प्टी एम्प्टी जाता हुआ दिखाई दे रहा है अभी मॉर्निंग में। Let's see, देखते हैं जब ये शो स्टार्ट हो गए मॉर्निंग आफ्टरनून वाला, तो उम्मीद करते हैं कि अच्छा सा हमें एडवांस कलेक्शन है वो देखने को मिले। एंड जयपुर की बात करें तो बाकी खाली चल रहा है, राय मंदिर वाले शोज़ हैं, थोड़ा मॉर्निंग वाला तो खाली है, बाकी दोपहर आफ्टरनून ठीक चल रहा है, एडवांस अच्छा है, ऑलमोस्ट बड़ा बड़ा दिखाई है वो दे रहा है। एंड बेंगलोर सिटी ज़्यादा खास नहीं है। चेन्नई की बात करें स्ट्रॉन्ग एडवांस नहीं है। दिल्ली में नासिक को बता ही दी है। राजकोट ठीक है, इवन आगरा भी ठीक है। एंड यूपी में नासिक को बता ही दिया, ठीक ठाक चल रहा है ओवरऑल देखा जाए। लखनऊ काफ़ी बड़ी है। एंड let's see, अब देखते हैं कि भाई इतना कुछ कलेक्शन आ पाएगा या फिर नहीं। बाकी अभी के लिए तो इतना ही, I hope सभी को भाई अच्छे समझ में आ गया होगा। बाकी डे वाइज एडवांस बुकिंग और day wise collection of reports हो, सब कुछ अपडेट्स आपको इसी तरह पर मिलता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए।